दोस्तो अक्सर हमारे घरों में ब्रेट के कोने या कुछ ब्रेट बची जाती है, समझ नहीं आता कि उसका क्या करें तो आईए मैं आपको बताती हूँ ब्रेट के कोनों या लेफट ओवर ब्रेट से बनी एक ऐसी रेसिपी जो खाने में है बहुत टेस्टी और इसको खाकर आपको मज़ा आजाएगा आप इसे चाहे तो टिफिन में दे सकते हैं या यूँ ही चाय के साथ इंजॉई कर सकते हैं इसके लिए मैंने गैस पर पैन को गर्म करने रखा और जब पैन गर्म हो गया तो उसमें डाल दिये ब्रेट के कोने ये करीब 6-7 ब्रेट के कोने बचे हुए थे तो मैंने सब को इसमें डाल दिया फिर इसमें मैंने एड़ किया थोड़ा सा पानी, इसमें ज्यादा पानी एड़ ना करें, नहीं तो ये बिल्कुल घोल बन जाएगा थोड़ा पानी डाल कर हम ब्रेड को इसमें अच्छे से मैश कर लेंगे, जब तक कि ये अच्छे से गाड़ी ना हो जाए और सूख ना जाए, गैस की फ्लेम को कर देंगे ओफ, इसके बाद इसके ओपर मैंने डाला बारी कटा हरा धनिया, और इगनू, चिली फ्लेक्स, इसक मैश को ठंडा होने देंगे और अलग प्लेट में पलट लेंगे, जब मैश ठंडा हो जाए तो हाथों में तेल लगाकर इसके गोल-गोल कटलेट बना लेंगे, सारे कटलेट को इसी तरह तयार कर लेंगे, देखिए लेफ्ट ओवर ब्रेड से कितने सारे ब्रेड क्रम्स ब एक एकर अपने ब्रेड पनीर के कटलेट को इसमें अच्छे से कोट कर देंगे, इसके बाद हम इसे डीफ्राइ नहीं करना, एक फ्राइंग पैन को गैस पर रखेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा तेल, जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो मीडियम आज पर एक एक कर अपने कटलेट को इसमें रख देंगे, दोस्तों जब एक तरफ से कटलेट अच्छे से पक जाए तो ही इसे पल्टें, करीब एक से दो मिनट बाद जब मैंने कटलेट को पल्टा तो देखी ये कितने गोल्डन ब्राउन हो गए, बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एक दम पनीर से भरे हुए, इन्हें अलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से से शेक लेंगे, जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल लें, तो तयार है हमारे लेफ्ट ओवर ब्रेड और पनीर से बने कटलेट, इसे सौस या चटनी के साथ इन्जॉय की कीप कुकीं!